यह कहानी ऐसे बच्चे के बारे में जिसके हम पिता आग में जल जाते हैं फिर बच्चा बोलता है कि अब मैं जो तुम्हारा नया मास्टर हूँ अब देखना यह है कि आखिरकार यह जो बच्चा है यह अपनी कंट्री को कह समालेगा अब कहानी की सुराथ होती है और हम इसके बच्चति का जक्ष्टे यहां फिर से यहां पर आपने काम पे जाता है लेकिन इसके दिल में दोरा पड़ता है और यह जो भी जाता है जिसका नाम यहां पर एरिस होता है और यहां पर जो चीज़ें उनको जह सिखना शुरू कर दिया और इस वर्ल्ड के बारे में जाना शुरू कर दिया मेरा जन्म यहां पर एक नोबल फैमिली में हुआ है और यहां पर मेरी जो पीता है वो जहें एक राज़ा है और मेरे जो विलेज है वो जहें यहां पर थावजन पीपल का एक विलेज है और दोलन शीवग हैं आप मैं देख सकते हूँ, जिसके बंदे बाद कर रहे होते हैं, यहाँ पर जो मास्टर हैं, वो बहुत जल्दी यहाँ पर आचुके हैं, मुझे लगता है कि यह बहुत अच्छे महाराज बनने ही आगे चलके, अब एलिस यहाँ पर बंदों को देख रहा होता है, तबी एक बंदे को देखता है, जिसको भाले से लड़ने में काफे दिकत हो रही होती है, एलिस जो होता है, उसको चेक करता है, और उसको पता लगता है कि इसके पास यहाँ पर तीर धरुश चलाने की पावर है, फिर एलिस यहाँ पर इस बंदे के पास जाता है, और यह बोलता है कि आपने कभी यहाँ पे बो को ट्राइ किया है तो यहाँ पे बंदा बोलता है कि नहीं मैंने बो को ट्राइ नहीं किया अखिरकर बो को को ट्राइ करना चाहेगा बो के साथ खेलना यहाँ पे ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी सेव जोन में रहके यहां पे जो बंदे हैं उनको जह मार रहे हैं मुझे जो भाला है वो काफे अच्छा लगता है तभी यहां पे अलिस बोलता है कि मुझे लगता कि आप यहां पे जो बो हैं वो अच्छे से चला पाएंगे यहां पे अलिस बड़े प्यार से बोलता है तो यह बंदा मना नहीं कर पाता और यह जो होता यहां पे बो को ले आता है तभी यहां पे बाकी बंदे बोलते कि तुम पहली बार यहां बो को चला रहे हो तुम आगे से चला सकते हो तो यहां पहली बोलते कि नहीं आप यहीं चलाएं फिर जिसके बाद ये बंदा कहता है ठीक है और ये जो होता है यहाँ पे निसाना जहे लगा जिता है और इसका जो निसाना होता है वो पहली बार में ही यहाँ पे ठीक लग जाता है सोई बंदे शोक में जहे आ जाते हैं मुझे लगता है कि आर्षरी में काफी अच्छी है. तभी यहान पर एक बंदा बोलता है, लेकिन यंग मास्टर आपको कह भर चला, कि यहान पर यह बंदा जह हैं आर्षरी चलाने में अच्छा है. तो एलेस बोलता है कि मेरे जो इंसेंट है, वो जह मुझे कह रहे थे तो यहाँ पे बंदेज जो है इसकी बात को हसी में जह उड़ा देते हैं जिसके बाए एलिस बोलते है कि मैं इन लोग को नहीं बता सकता कि यहाँ पे मेरे पास एक ऐसी पावर है कि मैं सुना है कि तुमने आज एक सोल्डर की जो टैलेंट है उसको जह तुमने पहचान लिया था तो यहाँ पे एलिस बोलते कि हाँ जिसके बाए एलिस बोलते कि यह जह मेरे फादर है लेकिन यह बहुँजा गुसे में रहते हैं इसलिए मैं इसे बहुजा ड़ता हूँ लेकिन यहाँ पे जो मेरे फादर है वो बहुजा श्ट्रोंग है वो यहाँ पे किसी बंदे को अराम से जह माट सकते हैं जिसके बाद यहाँ पे एलिस के फादर बोलते कि तुम जल्दी से ग्रो हो पाओ जिसके एलिस बोलता है कि आपका शुकरिया नेक्शिन में एलिस बढ़ रहा होता है और यह बोलता है कि जब से मेरे फादर ने ओ बात कही है जब से मैं यहाँ पे इस एमपाइर के बारे में जया जर्मकारी है उसको जए खटा करता हूं क्योंकि यहाँ पे कभी हो सकता है कि मुझे यहाँ पे जो बंदें उनको जहें लीड करना पड़े और वी जहाँ एक वोर ऑसक्टा है यहाँ पर जया सकता है और यह जो अपना मूँ छुपा कर आया होता है और यहाँ पे यह बंदों को चेक कर रहा होता है किसके पास कितनी पावर है लेकिन यहाँ पे ऐलीस को कोई बंदा नहीं मिलता जिसके पावर हो और ज्यादा यहाँ पे पावर इस करने की वज़े से यहाँ पर Alice की जो आके हैं वो भी जह दर्द करने लग जाती है जिसकी वैसे वो जह यहाँ पर रोने लग जाता है जिसके बाद हम देखते कि यहाँ पर एक लेड़ी एक बंदे को बाहर निकाल देती है जिसके बाद हम देखते कि यहां पर एक बच्चा बोलता है कि वो तो मेलकन है ना बच्चे की मुई बोलती कि हाँ वो मेलकन है तुम उसे दूर रहो वो जह बहुत जा गंदा है आखिरकार जो मेलकन है वो यहां पर क्या कर रहे हैं यहां पर जो एलीस होता है यहां पर दूस है और यहां पे इसको थैंक्सिंट्यान बोलता है कि तुम मेरे पीछे मत आओ यहां पर जब बड़े बंदें वो जायां गुल जाईनगे तो यहां पर मेलकन शोक में आ Bartamon में बोलत है कि मुझे यहां पर सबसे बेस्ट बंदों को इकटा करते यहां पर एलिस बोलता है कि तुम चीनता मतलो मैं जो हूँ रोयल फैमिली से हूँ तुम चाहो तो यह चीन देख सकते हो यहां पर फिर मैलकन बोलता है कि वैसे तुम मुझे अपना रिटेरन क्यों बना चाहते हो तो यहां पर एलिट बोलता है क्योंकि तुम्हारे अंदर ब को मैलकन कि होता है यहां पर जा रहा हुता है यहीं पर इलीड़ इसका पीछा कर रहा होता है और यह बहुत गानजाता है जिसके यहांपे एलीस के घर पढ़ी बौलता है लगता है कि तुम सच चमें यहांपे डूक के बेते हो जिसके एम relatively को यहांपे खाने लिए और तुम लोग मेरे गेस्ट को ऐसे समान दोगे जिसके बाद ये दोनों माफी मांगते है इसके बाद मैलकन को यहाँ पर जो होता है खाना दे दिया जाता है उसके बाद मैलकन यहाँ पर खाना खा रहा होता है तब यहाँ पर Alice बोलता है लेकिन तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे तो Malikun बोलता है कि मैं एक मर्चंट बैंड के लिए काम क्या कर दे था लेकिन यहाँ पर वोर के दोरान वो जो बैंड है वो जह मर गया था इसके बाद खाने की तलास में मैं यहाँ पर आ गया पास और पास उसके फादर बोलते कि अच्छा तुम कहते हो कि इसके पास टैलेंट है लेकिन यह जह एक मैलकन है और मुझे नहीं लगता कि हम आपने साथ रखना चाहिए तो यहां पर इसके पास बहुत जाएंट है अगर हम इसे यहां पर जाने देंगे तो हम जह बहुत कु ज्यू है और जो मेलकन है वह तो बच्चा है यहां पर इसके फादर बोलते है क्या इसके पास टैलेंट नहीं है तो यहां पर यहांप मेरे लिए इतनी परशानी क्यों जहे. कि आपको मेरे उपर तरस आ रहा है तो एलिस बोलते कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मैं चाहता हूं कि तुम मेरी हेल्प करो और तुम मेरे साथ में रहो इसके मैलकल बोलता ठीक है फिर यह लोग रड़ाई करने के लिए यहां पर आ जाते हैं और यहां पर हम देखते कि जो दोग यहां पर फाइटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं मेलकल यहां पर महराज के हमले होते हैं उनसे होता है बच रहा है औरकर उल मोड़न बोल कि आज मिलकन के ऊपर लगातार, यहां पर हमला कर रहे होते हैं, यही पर मिलकन होता है, वो हता नीचे गिर जाता है, फिर यहां पर Alice की बातों को याद करता है, बोलते हैं कि मुझे तम्हारी हलफ चाहिए, तुम जे हमीरे साथ में रहो, लेकिन तबी महराज के कुछ बाल नीचे गिर जाते हैं इसका मतलब मैलकन ने यहाँ पर महराज के उपर हमला कर दिया ओबी जह एक और यहाँ पर मैलकन जीत चुका है जिसके महराज यहाँ पर अलिस को बोलते कि तुमने बहुत अशा काम किया तुम ऐसे ही बहुत सारे बंदों को यहाँ पर ढूंड के लाते रहना नेक्षिन में यहाँ पर मैलकन जी होते कपड़े पहन के तयार होता है और यहाँ पर अलिस इसको देखे काफी खुश होता है यहां पर अलिट बोलते हैं कि मैं सुना है कि आप यहां पर पार टाइम सर्वेंट का काम भी कर रहे हैं वो जो होते इसको घर से बाont निकाल देते हैं अब यहाँ पे घर से बाहर आजाता है कि मेरा काम पूरा हो गए अगर मेरा दबार जन्म होता है तो मुझे यहाँ पे शांती बाए जिन्गी चाहिए जिसके बाद यह मर जाता है फिर नेक्षिन में हों देखते कि यहाँ पे वही हीरो जो होता है दुबारा से उट जाता है और इस जनब में इसका नाम एलन होता है तब यहाँ पे एक बंदा आता है जो इसका भाई होता है और यह बोलता है कि तुम्हें यहाँ पे डैड ने बुलाया है जिसका मतलब तुम एक ओर्णेरी बंदे हो और यहाँ पे हमारी फैमिल में किसी ऐसे बंदे की कोई जोत नहीं है जिसके पास यहाँ पे कोई पावर नहीं हो और साथी तुम्हें कोई बलसिंग भी नहीं मिली गोट से इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे जो घर है उससे होता है यहाँ बहुत खुश होता है और यहां पर चाहरी जिंदगी भी बहुत ब्हुत बेकार ती इस बार में अपनी अच्छा करूंगा यहां पर बहुत करणा यह इस सता है और यहाँ कांटरी होता है उसकी बांटरी तक बहुत जाता ह infect और उस PayPal Ayewa भ ठोकम करे whisper से चलना सुरू करता है यहीं पर हम एक नाम की लड़की को देखते हैं जो यहाँ पर फाइटिंग कर रही होती है यहीं पर जो इसकी महरादी होती है वो सके पीछे करा ड़ा होती है और यहाँ पर नाहीं च्छोड़के जाँग कि जिसकी पाइद ती के नहीं आप भाग जाए मैं इनको रुक करने तो यहां पर STEP यह रिसे बोलता है आखिर कार यहां क्या कर रही है इसके बाद करता कि कैसे जैसे क्याने यहां पर सभी बंदे इसके ऊठाब की इसके पास कोई power नहीं थी तब यहाँ पे जो princess है वही जह मेरे लिए खड़ी हुई थी और यहाँ पे सभी बंदों को डाट भी रही थी यहाँ पे Alice बोलता है कि मुझे यहाँ पे अपनी power का अस्तमाल नहीं करना था लेकिन मेरे सामने वो बंदी खड़ी है जो यहाँ पे मेरी help करती थ जिए मैं यहाँ पे मुसीवत में था तो मैं उसकी help जरूर करूंगा जिसके बाद यहाँ पे जो Alice होता है वो अपनी power को activate कर देता है और यह बहुत तेजी से यहाँ पे भाग के जाता है प्रिंसस के पास और यहाँ पे आते ही यह monster को पकड़ लेता है और उनको मारना सुर कर देता है तब यह देखता है कि यहाँ पे जो monster है वो जह असल में एक जह कले की तरह है जिसके बाद यह आपनी power का इस्तमाल करता है और इंकी weakness को रूंडता है और यह कहता है कि इंके अंतर एक कोर है अगर मैं उसे खतम कर दूँ तो यहाँ भी खतम हो जाएंगे जिसके कि अर्वार यहाँ पे अपना सोड़ वाला हमला इस्तमाल करता है और इन सबी को एक साथ जो होती है यहीं पर चाही में तुम जो बहुत कमाल के बंदे हो आखिर का फिर्कार में क्या बोलूं कि यह पावर मेरी पीछली जिनघी से मुझे मिली है अभी तो मेरे पास कोई प तब यहाँ पर जो एले होता है यह बोलता कि छोड़ो इन बातों को तुम मुझे यह बताओ कि आखिर का तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो तो एलीसिया बोलती की बात असल में यह है कि यहाँ पर हमारे सामने एक भुषवानी हुई थी और वो जो थी काफी अजीब भुषवानी थी हमें उनके बारे में ज़्या कोस तो पता नहीं चला लेकिन सिप इतने बार चला कि हमें कोबाल गाओं में जाना है हम जह वहीं पर जा रहे थे तब इन मॉस्टर ने हमारे उपर हमला कर दिया लेकिन एलीस तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो जिसके बार एलीस बोलता है कि मुझे लगता है कि हमें इस तरह से बाचीत नहीं करने चाहिए हमें यहाँ पर अंदर चलना चाहिए और यह जाता है और यहाँ पर जो बगई होता है उसको हील कर देता है फर यह दोनों यहाँ बैठ जाते हैं यहां पे अलिसिया बोलती है कि हां तुम्हारी फैमिली ने तुमको जह निकाल दिया तो अलिसिया बोलती है ठीक है तुम मेरे साथ चल सकते हो तो यहां पे जह एलन होता है यह बोलता है लेकिन आपके साथ आपके महल में नहीं जाओंगा तो यहां पे अलिस यहां पे इनको कोई बंदा नहीं दिखाई देता है यहीं पर टीना बोलती कि गाओं कुछ जाशान्त नहीं है जिसके बाद यह लोग यहां पे आसवास में देखते हैं और तभी इनको बंदों का एक जूंड दिखाई देता है सबी बंदे यहां पे जहें कटे हुए होते हैं और तभी हम देखते कि उस घर में से यहां पे जहें एक लड़की बाहर जहें आ जाती है और जिस बंदे ने इसको बाहर निकाला होता है यह बोलता कि तुम यहां से चली जाओ मुझे तो उनसे कोई बात नहीं करनी तो भी यहाँ पे अलिसिया उस लड़की को पहचान लेती है और यह बोलती है कि इसका नाम तो अकीरा है जिसके बाद यह अकीरा को बुलाती है तो यहाँ पे अकीरा बोलती है कि आखिर कार तुम कौन हो तो अब अलिसिया बहुत अगुसा हो जाती है और यह बोलती कि मैं वही बंदी हूँ जो तुम्हारे साथ यहाँ पर जो मेल है वो जह शेयर करती थी और तुम्हें यहाँ पर पूरा जो महल है वो जह घुमाया था तब ही मैं इस विलेज की पास में पहुच गई तब ही एक लड़की यहां पर भागती हुई आई और बहुता डरी हुई थी और बोर रही थी कि यहां पर एक ड्राइगन उसको माने के लिए ढूंड रहा है और वो जह मेरे पास आ चुकी थी इसके और मैंने यहां पर तैग मैं यहां पर जिय का छी बंदा बंदा करता है यहां पर बॉलती कि अंधा के इंदर चुपा दिया है वो उस तक ना पोच पाई मैंने यहाँ पे तैक कर लिया कि मैं जाओंगा और ड्रेगन को यहाँ पे जह मार गिराओंगी जिसके बाद यहाँ पे यह लोग बोलते कि तुम्हारा के लिए जाना ठीक नहीं रहेगा हम भी जह तुम्हारे साथ चलेंगे जो एलन होता है यह बोलता है ठीक है मैं भी जहो तुम लोग के साथ चलूँगा जिसके बाद हम देखते कि यहाँ पे जो अकीरा होती है वो अपना प्लैन इन लोग को समझा रही होती है यह बोलते है कि मैं जहों आगे से जाओंगी ड्रेगन से फाइटिंग करने के लिए और तुम लोग पीछे साना और उसके उपर यहाँ पे हमला कर देना तब यहाँ पे जो एलन होता है यह बोलता है कि तुम्हें केले नहीं जाँ चीए मैं जहों तुम्हाई बदले यहाँ पे आगे से जा सकता हूँ अकीरा बोलते है कि मैं यहाँ पे सेंस कर पारही हुँ कि तुम्हारे पास बहुत ज़्यदा पावर है लेकिन यहाँ पे तुम मुझे कमजोर मत समझो मैं भी जहों बहुत जYदा तागतवर हूँ और जो ड्रेयोन है वो बहुँता हो खतरनाक है और जिसके बाद हम देखते कि यह लोग यहां पर पहाड पर बहुत जाते हैं, यहां पर एलन बोलता है कि यहां पर इतना बार ड्रेगन रहता है और मेरे फादर ने और बाकी बंदों ने यहां पर ध्यान नहीं दिया इसके उपर, यह तो हो इसकता, मुझे लगता कि उन लो कि यहां पर किसी और कुम्सार न पहुछ आए। जिसके बदले में यहां पर जो गाव वाले हैं वो गावाले ऊहां कि हमें साथ बंदे को कु假 कर दिया आई हों, तुम्हारे हम लोग से मुझे कुछ भी नहीं होना, क्या कि तम सहीं हिरो हो हुब अब यहाँ पे अकीरा को बहुत ज़्यादा गुस्ता आ रहा होता है तब यह एकदम से साइड में देखती है और यह देखती कि यहाँ पे जो चोटी बच्ची होती है वो जो थी यहाँ पे लेटी हुई होती है मैंने इस लड़की को यहाँ पे भेजा था कि यह किसी और बंदे को लेकर आए और ताकि मैं उसके सामने इस लड़की को मार सकूँ और बंदा तड़ पे और यहाँ पे रोए चुकि इंसानों की चीक सुनने का मज़ा ही अलग होता है और मुझे यहाँ पे इंसानों की चीके बहुत अच्छी लगती है यहाँ पर अकीरा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और यह जो होती सीधा इसके उपर हमला कर देती है और यहाँ पर जो अकीरा का हमला होता है वो ड्रैगन को लग भी जाता है लेकिन यहाँ पर जो ड्रैगन होता है उसे जह कुछ भी फर्क नहीं पड़ता और यह बोलता है कि आदम सही में यहाँ पर स्रियस्ती इस हमले से मुझे यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला यह हमला होता है वो हमला करने वाला होता है तब हम देखते कि यहाँ पे जो आलन होता है वो यहाँ पर आ जाता है इसके बाद सब्सक्राइब है कि इसके बाद सभाए दिल मरने से यहाँ यहां पर मर जाएगा इसके बाद तरह से आज़े हील हो चुकी होती है जिसके बच्ची यहां पर उठती है और यह जा ड़ए लगा लेती है और बच्ची अकीरा को धंक्यू जा बोलती है फिर सिर्ण होता है यहीं पर हम देख करके अकीरा जाने के लिए त्यों करता है कि अगर तुम चाहो तो तुम हमारे यहाँ पर अकीरा बोलती कि मैं आगे का सफर करूँगी लेकिन यहाँ पर जो यह बच्ची है यह भी जह मेरे साथ में रहेगी। तलवार है तूट गई मुझे माफ करना मैं तुह यहां पर रीपै करणने के लिए नहीं करसकती हो मुझे 부탁 पाया क्विडिक influence बाद अब यह बची को बोलते हैं वह मोँझेे हैं यह ऊंत् ăn ही मिली है जिसके बाद महाराजै बोलते हैं कोई बात नहीं यहां तुम पहले जो लड़की है उसका पता लगाओ मुझे जो उसकी बहुत जिरूबत भी नहीं उसका पता हो जाता है फिर नेशिन में हम देखते हैं कि यहां पर यह लोग जा रहे होते हैं यहां पर जो टीना होती है बोलती कि यहां पर ग्रैमिन गाउं आने वाला है जिसके अंदर यहां पर जो अलीसिया होती है बोलती कि में जो फरेंड है वो जहें काफी अच्छी जो क्राफ्ट मैंन है वो है और वो यहां पे बहुत अच्छे तलवार बनाती इसलिए हम लोग वहाँ पहले जाएंगे ताकि हम लोग तुम्हाई लिए जो नहीं तलवार है उसको जह ले सकें और साथी तुम मुझे माफ कर देना असल में मेरी विए से तुम्हें इन सब चीजों में फसना चलो ठीक है अब जो तुम कहोँगे वही होगा अगर दूं चाहते हो कि इहां पर मैं तुम एकले छोड़ दू ging तो यहां पर ऐलीस बोलता है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तुम्हें साथ चलने के लिए तयार हूसी लेकिन यहां पर मैं जहों केंडर दुबारा नहीं जाओंगा, जिसके वए ऐलेशा बोलती कि तम उसकी चींता मतलो, मैंने यहां पर फादर से पहले ही बात कर अब हमें दुबारसे कैपिटलर गंदर नहीं जाना पड़ेगा एलिस जो होता है खुश हो जाता है जिसके बाद हम देखते कि यहाँ पे ये लोग जो होते एक जगा बैटे होते हैं और यहाँ पे जो आग होता है उसको जहrade जला रहे होते हैं और जिसके बाद यहां पर रात हो जाती है फिर इसके बाद यहां पर जो एलिसिया होती है वो जो होती एलिन के शुल्डर पर सो जाती है एलिन बोलते है कि मुझे इस सब चीजों को देखके यहाँ पर पहले दिन यादा गए जब हम पहली बार यहाँ पर मिले थे उस दिन भी यहाँ पर इसी तरह जो चांदनी भरा मुसम था वो था असमान के अंदर बहुत सारे जो बीटिफुल तारे थे वो जहें टिम्टिमा लाशन को देखते हैं यहाँ पर कि तुम्हारा गाउं तो बहुत जाए यहां पर बहुत सारे बंदे हैं यहांपे टीना बोलता है कि मुझे तो पता ही नहीं था कि यहां पर मेरे बाौंडरी के पास इतना अच्छा जो है गाउं वह भी है जिसके बाद यह नोग एक घर के बाहर पहुच जाते हैं यहां पर कि आपके फ्रेंड यहीं पे रहती है तो यहाँ पे अलीजिया moti को देखके क्हां कि उसकी फ्रेंड के नीचे होती है आप बुल गई गी क्या यह सो रही है पिर यहाँ जिया होती है वह ह avail और अपनी फ्रेंड को हील करने लग जाती और जिसके बाद ये बोलती कि असल में ये जह ब्रेक लेना भूल जाती है ये खाना खाना भूल जाती है और साथ में सोना भूल जाती है इसलिए जब ये ठक जाती है तो अपने या पर नीचे गिर जाती है जिसके बाद नेक्शिन में हम देखते कि यहाँ पर यह जो होती है उड़ जाती है और यह बोलती कि मुझे काफी अच्छी नींद यास तो लड़की का नाम यहाँ पर नोईला होता है नोईला जो होती है यहाँ पर अलीस को देखके पूछती है क्या खिर यह कौन है जिसके बाद यहाँ पर टीना बोलती कि यह हमारी जो महरानी है उनके जह बोडी गार्ड है जिसके बाद यह बोलते है नोईला अच्छा यह अलीस का बोडी गार्ड है वैसे तुमने इसी के लिए बात की थी ना कि यहाँ पर मुझे जह तलवार बनानी है जिसके बाद यह ब बोलते कि लगता है कि तुम बोजा स्किल्ड बनते हो जिसके बाद यहां पर नोयला जो तेसकी तलवार को चेक करने लग जाती है और यह बोलते कि तलवार बहुत जादा यूस की गई है और यहां पर अपनी जो अंतिम सीमा है वहां तक यूस की गई है जिसकी विशे जो तलवार है वो जह मर चुकी है अब फिर यहाँ पर नोयला एलिस को बोलती कि जो भी मैंने कहा वो सब भूल जाओ और यहाँ पर एलन को बोलती कि एलन क्या तुम यहाँ पर ऐसी तलवार यूस करना जाते हो जो यहाँ पर डिवाइन सोड हो जिसके बाद नोईला इंको बहार निकाल देती है और यह अंदर बंद हो जाती है और काम करना सुरू कर देती है यहीं पर एलीस बोलती कि उमीद है कि जो नोईला है वो अपने आपको ज़्यादा हार्ट पुश नहीं करेगी जिसके बाद यहां पर यह लग बोलते कि असल में जो नोईला है वो जब भी काम करती है तो यहां पर बंदों को वो जह बहार निकाल देती है फिर हम नैखीन में देखते कि यहां पर एक लड़की पेड़ बे बैठी होती है और यह बोलते कि मुझे इसकी रिपर्ट देनी पड़ेगी और यह जो होती है रिपर्ट देने के लिए यहां पर उसी ओल्ड मैंड के पास आजाती है और यह बोलता है कि अच्छा जो सेंत है वो यहां पर आ चुकी है लेकिन जहां तक मुझे इंफ्रमिशन मिली थी वहां तक मुझे पता है कि उसके साथ एक ही जए कनेट होनी चाहिए थी और वो भी जए एक लड़की आखिरकर वो लड़का कौन है मुझे लगता है कि मुझे उसके बन में जनकाई निकालनी पड़ेगी यहीं पर एलन बोलता है कि अब हमें क्या करना चाहिए तो यहां पर जो टीना होती है बोलती कि अगर तुम आपर टाइम है तुम्हें यहां पर पहले थोड़ा सा अराम कर लेना चाहिए यहीं पर जो एलिसिया होती है बोलती कि ठीक है मैं अर्वेंच से गिल में जाता हूँ अब और यह बोलने के बाद यह जो होता है बहार निकल जाता है यहीं पहले इसे कहती कि अपना ध्यानक ना और जिसके बाद यह चला जाता है फिर हम नैखिन में देखते हैं कि यहां पर एलन जो होता है ड्रेगन की पूछ को ल कि अखिर का तुम्हें ड्रेगन को मारा कैसे तो यहां पर जो होता है वो जो होता है इसको देख रहा होता है कि मुझे पहले इसको नाम दाना पड़ेगा जिसके बाद यह बोलते कि मैं नाम यहां पर होरन है और तुम से मिलके मुझे बहुत खुशी होई क्या तो मुझे कि अखिरकार तुमने यहां पर इसको मारा कैसे क्या तुमने यहां पर जो हीरो है उसके हां मिलके मारा है इसको तो यह बोलता है कि हाँ आप जब कुछ और सवाल पूछे उससे पहले जो अरवन्चे गिल के लड़की होती है वो यहां पर आपिस आ जाती है तो ओल्ड में हम देखते कि यह लोग नोला के घर बोच जाते हैं और यह देखते कि नोला फिर विस्जिया जाती है और एक है तो यह कहते कि फिर से इसको झाल कर देती है यहां पर जो एन्स होता है यह मिलके जो इस व необходимо कि चलो हमें सी तलाय को होड़ यह कैसे काम कर रही है यहीं पहलन बोलता है कि आखिर का तुमने यहां पर ब्लैक समीद बनने का क्यों चूस किया जिसके बाद यहां पर नोयला बोलती कि उन दुनों की बात है जब मैं छोटी हुआ करती थी और मुझे नहीं बता था कि मेजर पैलन से वह कौन है और मुझे क तलारों के बारे में कुछ भी नहीं बताया लेकिन मैंने उसको अपना मास्टर मान लिया तब एक दम से कहती कि आखिर कर मैं तुम्हें आपनी परसनल लाइफ है वो जह क्यों बता रही हूं और यह जोती काफ़ी है सरमा जाती है और समाते हुए यहां से भागना सुरू कर होती है और बोल थे तुमने बहुत ही अच्छement क्या तुमने इसके ऊपर एक भी जो ख़रोच है वह नहीं आने दिया चलो अब हम लोग भाग जाओ और तबी जो मॉष्टर होता है वो आता है और यहाँ पर इस लड़की को यह खा जाता है और यहां पर भंस्ट्र को देख को बहुत ज़्धा गव्रस आती है और यह यहां पर इलीस को बहुती कि तुम आपको स्रीस अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही चलिए ठीक है मिलता हूँ अगले अपी शोड के अंदर जब तक लिए बाई बाई